नमस्कार, Hindi sahitya warta में आप हैं इस वक्त सुभाष ठाकुर के साथ। सबसे पहले आप सब लोगों को मैरी क्रिसमस। JRF 2021 Hindi की तैयारियों के अंतर्गत हम अपना इकाई दो हिंदी साहित्य का इतिहास पढ़ रहे हैं और इससे पहले हमने सगुण राम भक्ति काव्य के बारे में डिस्कस कर लिया था, तुलसीदास के बारे में। अगर आपने अभी तक वो वाले लेक्चर्स नहीं देखे हैं तो आप इकाई दो के नाम से जो हमारी प्लेलिस्ट बनी है उसे चेक कर सकते हैं। आज हम पढ़ेंगे सगुण कृष्ण भक्ति काव्य। इसमें हम कृष्णकाव्य व सूरदास के बारे में विस्तार से जानेंगे कि सूरदास की महत्वपूर्ण जो कृतियां कौन-कौन सी हैं और हिंदी साहित्य में उनका क्या योगदान रहा है और विद्वानों के मत क्या हैं सूरदास जी के बारे में। तो चलिए बिना देर किए शुरुआत करते हैं आज के लेक्चर की और सबसे पहले देख लेते हैं कृष्णकाव्य के बारे में। सगुण भक्ति जो कृष्ण भक्ति है, देखिए सर्वप्रथम अगर इसके उल्लेख की हम बात करें तो कृष्ण का जो पहला उल्लेख मिलता है ये ऋग्वेद के आठवें मंडल में और पचासी सूक्त के रचयिता के रूप में मिलता है। यहाँ पर एक चीज़ महत्वपूर्ण ये है दोस्तों कि जितने भी कृष्ण भक्ति से रिलेटेड संप्रदाय हैं, चाहे आपका निम्बार्क संप्रदाय है, चाहे आपका चैतन्य संप्रदाय है और दूसरे जितने भी हरिदासी हो गया, वल-, वल्लभ संप्रदाय हो गया, इन सब के बारे में हमने जब भक्तिकाल के बारे में हमने स्टार्ट किया था उस वक्त अच्छे से डिस्कस कर लिया था। इसलिए मैं आज वो सारी चीज़ें आपको नहीं बता रहा हूँ क्योंकि कृष्ण भक्ति काव्य की जो एक तरीके से प्रवर्तन है वो वहीं से माना जाता है। आपके जो वल्लभ संप्रदाय हैं या अन्य जो संप्रदाय रहे हैं उनमें कुछ ना कुछ वर्णन ज़रूर मिलता है। लेकिन आज हम डायरेक्टली जो कृष्ण भक्त कवि हैं उनके बारे में ही डिस्कस करेंगे और जो सगुण कृष्ण भक्ति है उसके बारे में बात करने जा रहे हैं। अगर आपने संप्रदायों वाले लेक्चर्स देखने हैं तो आप वो वाले लेक्चर्स भी देख सकते हैं, इकाई दो में ही हमने वो रखे हुए हैं। तो सबसे पहले देखिए यहाँ पर अगर हम बात करें कृष्ण का जो सर्वप्रथम उल्लेख की, सर्वप्रथम इसका जो उल्लेख मिलता है देखिए ये ऋग्वेद में मिलता है। ऋग्वेद में भी कहाँ पर आठवें मंडल में पचासी सूक्त के रचयिता के रूप में मिलता है और इसके अलावा प्रथम मंडल में भी, ठीक है। तो ये कुछ एक महत्वपूर्ण चीज़ें हैं कि जो कृष्णकाव्य है देखिए यही हिंदी साहित्य में राम काव्य की अपेक्षा अधिक माना जाता है, है ना। जो कृष्णकाव्य की परंपरा है राम भक्ति काव्य परंपरा से ये अधिक है। जहां एक और जो आपका राम भक्त काव्य भक्ति काव्य में तुलसीदास का स्थान श्रेष्ठ था, वहीं सूरदास का स्थान किसमें है, सगुण कृष्ण भक्ति काव्य में श्रेष्ठ माना जाता है। लेकिन फिर भी सूरदास के अलावा जो अन्य कृष्ण भक्त कवि हैं उनकी संख्या राम भक्त कवियों से अधिक है। यहाँ पर दूसरी जो चीज़ है देखिए, कृष्ण लीलाओं का जो सर्वप्रथम उल्लेख मिलता है वो अश्वघोषकृत ब्रह्मचरित में मिलता है। तो ये वाला प्रश्न अभी हिमाचल प्रदेश जो Lt commission की परीक्षा हुई है वहां पर पूछा गया था। वहां पर प्रश्न इस तरीके से ये रखा गया था कि सर्वप्रथम कृष्ण का उल्लेख कहाँ पर मिलता है। तो देखिए ये अपने आप में एक थोड़ा सा विवादास्पद प्रश्न भी है क्योंकि देखिए कृष्ण का सर्वप्रथम उल्लेख ये कहा जा रहा है कि ये कहाँ पर है, ऋग्वेद में मिलता है। लेकिन दूसरी तरफ कृष्ण की लीलाओं का जो सर्वप्रथम उल्लेख मिलता है ये अश्वघोषकृत ब्रह्मचरित में मिलता है। ये बात यहाँ पर अच्छे से डिस्कस कर दी हमने कि देखिए अगर कृष्ण के उल्लेख की बात आए तो ऋग्वेद में मिलता है, हालांकि उसमें एक ऋषि के रूप में ये माना जाता है। और अगर कृष्ण की लीलाओं का उल्लेख है तो वो अश्वघोषकृत ब्रह्मचरित में मिलता है। ये दो अलग अलग चीज़ें हैं, इनको समझना बहुत ज़रूरी है। चलिए आगे हम देख लेते हैं कि राधा का वर्णन प्रथम शताब्दी में रचित गाथा सप्तशती, जिसे गाहा सप्तशती है ना के नाम से भी जाना जाता है, उसमें हुआ है। और गाथा जो सप्तशती है देखिए ये किसकी रचना है, ये है हाल की। और हाल का जो पूरा नाम है देखिए, इनका जो वास्तविक नाम था ये था शालिवाहन, ठीक है। और इन्होंने गाथा सप्तशती की रचना की है और इसमें ही इन्होंने किसका वर्णन किया है देखिए, राधा का, यशोदा का और जो दूसरे लोग हैं उनका वर्णन इसमें देखने को मिलता है। अब बात करते हैं कि संस्कृत जो के जो कवि जयदेव थे उन्होंने गीत गोविंद की रचना बारह सर्गों में की। और जो गीत गोविंद है देखिए ये भी क्या है, ये कृष्ण से रिलेटेड इनका गीति काव्य माना जाता है। मतलब कहने का अभिप्राय ये है कि प्रारंभ में ऋग्वेद में भले ही कृष्ण का जो है वर्णन मिलता हो, लेकिन सही तरीके से अगर हम देखें तो संस्कृत के जो कवि जयदेव हुए हैं इन्होंने गीत गोविंद की जो रचना की है वहाँ से हम कह सकते हैं कि कृष्ण काव्य की परंपरा एक तरीके से चलती नजर आती है, जो ज़्यादा ज़्यादातर, ठीक है। फिर आता है कि आधुनिक भारतीय भाषाओं में कृष्ण काव्य का प्रारंभ कहाँ से होता है। तो देखिए आधुनिक भारतीय भाषाओं में कृष्ण काव्य का जो प्रारंभ माना जाता है ये मैथिल कोकिल विद्यापति से स्वीकार किया जाता है। तो देखिए आधुनिक भारतीय भाषा में किससे स्वीकार किया जाता है कृष्ण काव्य का प्रारंभ, ये माना जाता है विद्यापति से। और विद्यापति की किस रचना से देखिए, पदावली से ही माना जाता है, ठीक है। तो पदावली में इन्होंने कृष्ण की जो बाल लीलाओं, कृष्ण की जो जितनी भी चीज़ें हैं उन सब का अच्छे तरीके से वर्णन किया है। और इसीलिए कहा जाता है कि जो मैथिल कोकिल विद्यापति हुए हैं उन्होंने क्या किया, सबसे पहले आधुनिक भारतीय भाषाओं में कृष्ण काव्य का प्रवर्तन किया है, ठीक है। भागवत महापुराण में कुल बारह स्कंद हैं और यही भागवत महापुराण कृष्ण भक्त कवियों का आधार ग्रंथ है। तो ये बहुत महत्वपूर्ण चीज़ है। कई बार परीक्षा में ये पूछा जाता है कि जो कृष्ण भक्त कवि हैं उनका आधार ग्रंथ क्या है, तो ये है देखिए श्रीमद् भागवत महापुराण, ठीक है। इसी के अंतर्गत आप देखेंगे कि आगे सूरदास जी ने भी इसी को आधार बनाया और इसका जो दसवां स्कंद है देखिए उसको आधार बनाकर उन्होंने ही सूरसागर की रचना की। और सूरसागर में भी उन्होंने कितने बारह स्कंद रखे हैं या बारह जो सर्ग रखे हैं, ठीक है। हिंदी साहित्य में कृष्ण भक्त कवियों में सर्वोच्च स्थान सूरदास जी का है। तो ये तो हम सब लोग जानते हैं। मैं प्रारंभ से ही जब हम भक्ति काल के बारे में पढ़ रहे थे उस टाइम से ही कह रहा था कि जो सूरदास हैं वो कृष्ण भक्त कवियों में क्या हैं, अपना प्रमुख स्थान रखते हैं। लेकिन इसके अलावा अष्टछाप के जो अन्य कवि हैं उन्होंने भी इस ओर अपना महत्वपूर्ण योगदान दिया है। किस ओर? कृष्ण भक्ति की ओर। ठीक है, तो इसलिए हम ये कहते हैं कि जो राम भक्त कवि हैं वो कम हैं और जो कृष्ण भक्त कवि हैं उनकी संख्या ज़्यादा है और कृष्णकाव्य भी ज़्यादा हमें राम काव्य की अपेक्षा देखने को मिलता है। तो देखिए अष्टछाप के कवि कौन-कौन से थे, ये सारी चीज़ें हम विस्तार से आने वाले लेक्चर्स में पढ़ेंगे, लेकिन आज हम मेनली जो चीज़ पढ़ रहे हैं वो हम सूरदास के ऊपर ही ये लेक्चर कर रहे हैं। ठीक है, तो देखिए हिंदी साहित्य में कृष्ण भक्ति काव्य परंपरा सबसे लंबी और समृद्ध है। तो ये बात मैंने आपको पहले भी बता दी कि हिंदी साहित्य में जो कृष्ण भक्ति है वही उसी की जो परंपरा है ये सबसे लंबी और समृद्ध मानी जाती है। चलिए ये तो हो गई बात कृष्ण भक्ति की। अब हम देख लेते हैं कि जो प्रमुख कृष्ण भक्त कवि कौन-कौन से हैं। तो देखिए प्रमुख कृष्ण भक्त कवियों में जो सर्वप्रमुख नाम आता है ये सूरदास जी का आता है। हालांकि सूरदास जी अष्टछाप के कवियों के अंतर्गत आते हैं और अष्टछाप के ऊपर हम अगला लेक्चर तैयार करने जा रहे हैं। जन्मकाल के आधार पर माने तो इनसे पहले कुंभनदास का समय माना जाता है जो चौदह सौ अड़सठ के आसपास विद्यमान थे। ठीक है, लेकिन इनका जो जन्म है देखिए सूरदास जी का ये चौदह सौ अठहत्तर माना जाता है। ठीक है, तो इसके आधार पर इनका जो जन्म है देखिए ये किसके बाद है, ये कुंभनदास जी के बाद है। ठीक है, अब हम सूरदास जी के बारे में अगर बात करें तो देखिए सूरदास के जीवन को आधार किन किन रचनाएं जो हैं, कौन कौन सी रचनाएं हैं जिनको आधार मानकर इनके जीवन वृत्त या इनके जन्म को आधार माना जाता है। तो सबसे पहले जो प्रमुख रचना है देखिए नाभादास की भक्तमाल कृति है और चौरासी वैष्णवन की वार्ता, तो ये गोकुलनाथ जी की है, और वल्लभ दिग्विजय यदुनाथ जी जिसके रचयिता हैं, इत्यादि जो रचनाएं हैं यही सूरदास के जीवन को या जन्म को जानने के लिए आधार मानी जाती हैं। ठीक है, देखिए जन्म स्थान के संबंध में भी अलग अलग मत हैं। जिस प्रकार तुलसीदास के जन्म स्थान के संबंध में हमने अलग अलग मत देखे थे, कुछ एक सोनो बताते थे, कुछ एक राजापुर बताते हैं, वैसे ही सूरदास जी के जन्म स्थान के संबंध में भी अलग अलग विद्वानों के अलग अलग मत हैं। तो दो जगह हैं, तो पहला है देखिए रुनकता गौघाट, दूसरा है आपका सीही। तो ये जो दो जगह हैं इनको माना जाता है इनके जन्म स्थान। और देखिए रुनकता को कौन कौन मानते हैं या गौघाट को कौन कौन लोग मानते हैं, इनमें है श्याम सुंदर दास, आचार्य रामचंद्र शुक्ल जी और हजारी प्रसाद द्विवेदी। ये मानते हैं कि इनका जो जन्म स्थान है देखिए ये कहाँ पर है, रुनकता गौघाट में है। लेकिन जो डॉक्टर नगेंद्र गणपति चंद्र गुप्त हुए हैं वो कहते हैं कि इनका जो जन्म स्थान है वो कौन सा है, सीही है। ठीक है, तो ये दो चीज़ें आपने याद रखनी है। देखिए उसके बाद ये कहते हैं कि सूरदास के गुरु वल्लभाचार्य थे। तो ये तो हमने पहले भी डिस्कस कर लिया था कि वल्लभाचार्य ने जो पुष्टि मार्ग का प्रवर्तन किया था और उसी पुष्टि मार्ग को आगे कृष्ण भक्त कवियों ने अपनाया, और उनमें से जो सूरदास हैं ये क्या हैं, ये वल्लभाचार्य के शिष्य थे। हालांकि वल्लभाचार्य के जो शिष्य थे देखिए कुल वो चौरासी थे, जबकि विट्ठलनाथ ने दो सौ बावन शिष्य बनाए थे। और अष्टछाप के कवियों को भी आप देखते हैं कि जो अष्टछाप का मतलब है आठ कवि, ठीक है, कृष्ण भक्त कवि, और उनमें से चार कौन थे? जो वल्लभाचार्य के शिष्य थे, ठीक है। और सूरदास के जो गुरु थे देखिए वो कौन थे? वो वल्लभाचार्य थे। और वल्लभाचार्य इनसे मात्र दस दिन बड़े माने जाते हैं सूरदास जी से। वल्लभाचार्य ने ही सूरदास को भगवत लीला वर्णन करने का उपदेश दिया। तो ये वाली बात कई बार परीक्षा में पूछी जाती है कि किसने सूरदास को भगवत लीला वर्णन करने का या प्रभु की लीला का या कृष्ण की लीला का वर्णन करने का उपदेश दिया, तो ये किसने दिया था? ये उनके गुरु वल्लभाचार्य जी ने ही दिया था। तो ये महत्वपूर्ण पंक्ति यहाँ पर मैंने रख दी है इनकी कि कौन किस पंक्ति के माध्यम से उन्होंने उपदेश दिया था। यह है कि सूर हवे के गिगियात का हेतु है, कुछ भगवत लीला वर्णन करो। तो ये बात किसने कही है? ये कही थी वल्लभाचार्य जी ने तुलसीदास सूरदास जी के संबंध में। आगे है देखिए, वल्लभाचार्य की आज्ञा से सूरदास जी ने श्रीमद् भागवत की कथा के पदों में गाया और सूरसागर इसका प्रमाण है। तो देखिए जैसे ही वल्लभाचार्य ने सूरदास को उपदेश दिया कि तुम प्रभु की लीला का वर्णन करो, उसका बखान करो, तो वैसे ही सूरदास ने क्या किया, प्रभु की लीला का जो वर्णन करना शुरू कर दिया और उसकी कथा को पदों में गाया। तो गाने से मतलब है देखिए गेय जो काव्य है वो आपका कौन सा है, जो सूरसागर है, वही इसका प्रमाण भी मिलता है, जिसे क्या कहा जाता है, गेय मुक्तक काव्य माना जाता है। अधिकतर जो भी पद हैं देखिए वो उसके गाने वाले हैं। गेय का मतलब होता है गाने वाला, गाने वाले पद, ठीक है। तो सूरदास जन्मांध माने जाते हैं और इसीलिए जितनी भी उन्होंने बातें कही हैं जो बाद में उनके अनुयायियों के द्वारा लिखी गई, ठीक है, लेकिन सूरदास ने उनको क्या अपने मुख से सिर्फ गाया ही है, ऐसा माना जाता है, ठीक है। तो इसका प्रमाण कहाँ पर मिलता है हमें? सूरसागर में मिलता है, जिसमें कृष्ण की लीलाओं और मथुरा गमन की कथा फुटकल पदों में उन्होंने गाई हुई है। तो ये महत्वपूर्ण चीज़ें हैं, इसको आपने थोड़ा सा याद रखना है। नेक्स्ट है देखिए रचना संसार। अगर हम सूरदास के रचना संसार की बात करें तो इनके जो ग्रंथ माने जाते हैं, वैसे तो कहते हैं कि 25 इनके ग्रंथ हैं, लेकिन उनमें से प्रमाणिक केवल तीन ही माने जाते हैं जो उपलब्ध भी हैं। उनमें भी सर्वश्रेष्ठ जो कृति मानी जाती है इनकी देखिए ये सूरसागर है, जिसमें 4936 पद व 12 स्कंद हैं। और इसमें जो भ्रमर गीत है देखिए उनकी तीन संख्या मानी जाती है।
जिसमें भ्रमर गीत जो है देखिए इसको क्या माना जाता है, सर्वश्रेष्ठ मर्मस्पर्शी रचना माना जाता है। ठीक है, अगर हम बात करें देखिए सुरसारावली की, तो इसमें एक हज़ार एक सौ सात छंद हैं और साहित्य लहरी के संबंध में कोई ज़्यादा जानकारी उपलब्ध नहीं है। तो मेनली जितनी भी चीज़ और जो सूरदास की श्रेष्ठता का जो आधार है वो किसको माना जाता है, वो सूरसागर और भ्रमर गीत को ही माना जाता है। इसके ज़रिए ही इनको हिंदी साहित्य में क्या मिला है, विशेष ख्याति और विशेष सम्मान मिला है। क्लियर है। चलिए आगे है देखिए, सूर के श्रृंगारी पदों की जो रचना है वो बहुत कुछ विद्यापति के पदों पर हुई है। तो ये बात आचार्य रामचंद्र शुक्ल जी मानते हैं कि जो सूर के श्रृंगारी पदों की रचना हुई है वो क्या है, जो विद्यापति के पदों पर हुई है। और हमने पहले भी कहा कि आधुनिक भारतीय भाषाओं में विद्यापति को ही क्या माना जाता है, कृष्णकाव्य के रूप में माना जाता है। ठीक है, विद्यापति से ही माना जाता है। सूरसागर के दृष्टिकूट वाले पद विद्यापति का ही अनुकरण है। तो देखिए जो उनकी प्रसिद्धि का आधार सूरसागर है, उसके जो अधिकतर पद हैं वो किससे माने जाते हैं, किसका अनुकरण है, विद्यापति का अनुकरण है। सूरसागर कृष्णकाव्य का महत्वपूर्ण गेय काव्य है, मुक्तक काव्य। लिखिए आगे लिख दिया है, मैं मैंने पहले भी आपको बता दिया कि जो सूरसागर है वो किस तरीके का काव्य है, कृष्णकाव्य है और ये गेय मुक्तक काव्य है। हालांकि अलग-अलग विद्वानों ने इसके संबंध में अलग-अलग चीज़ें कही हैं, है ना। कुछ एक इस, इसको लीला प्रबंध काव्य या भाव प्रबंध काव्य कहते हैं, कुछ इसको क्या कहते हैं कि ये गीत काव्यात्मक मनोरोगों पर आधारित विशाल महाकाव्य है, है ना। जबकि कुछ कहते हैं कि यह कृष्ण चरित का महाकाव्य है। तो अलग-अलग विद्वानों ने अलग-अलग चीज़ें कही हैं, लेकिन सर्वमान्य जो मत है देखिए वो यही है कि जो सूरसागर है वो क्या है, गेय मुक्तक काव्य है। आगे कहते हैं कि इसकी जो कथा है देखिए ये श्रीमद् भागवत पुराण के दशम स्कंद से ली गई है। ये बात भी मैंने आपको पहले बता दी गई थी और हो सकता है परीक्षा में इस चीज़ को पूछा जाए तो ये बहुत महत्वपूर्ण है, इसको आप चाहें तो नोट भी कर सकते हैं कि जो सूरसागर है इसकी कथा कहाँ से ली गई है, श्रीमद् भागवत पुराण के दशम स्कंद से ली गई है। और इसमें कितने स्कंद हैं देखिए, बारह स्कंद हैं और बारह ही स्कंद आपके किसमें हैं, श्रीमद् भागवत पुराण में भी हैं, जिनमें कृष्ण के जन्म से लेकर मथुरा जाने की कथा है। ये चीज़ भी मैं पहले आपको बता चुका हूँ। सूरदास का जो भ्रमर गीत है वो वियोग श्रृंगार का सर्वोच्च शिखर माना जाता है। तो देखिए वियोग श्रृंगार का माना जाता है ना जो भ्रमर गीत है, और इसी के चलते बहुत सारे लोग इसको क्या कहते हैं, ये उपालंब का काव्य भी कहा जाता है। किसको, भ्रमर गीत को। जबकि आचार्य रामचंद्र शुक्ल इसे क्या मानते हैं, ये इसे ध्वनि काव्य मानते हैं। उपालंब का मतलब है देखिए उलाहना, मतलब एक तरीके से जब आप देखते हैं भ्रमर गीत में क्या है, जो गोपियां और उद्धव हैं उनका संवाद बताया गया है। वो एक दूसरे के साथ आर्ग्यूमेंट करते बताए गए हैं कि जहाँ पर निर्गुण का उपदेश दे रहे होते वो उद्धव दे रहा होता है गोपियों को, लेकिन उनको उससे कोई लेना देना नहीं है। वो कृष्ण के साकार रूप से ही प्रेम करती हैं, ना कि निराकार से। वो कहती हैं कि उस निराकार से हमें कोई सरोकार ही नहीं है, हमारा जो दिखता ही नहीं है, हम उसको एक्सेप्ट कैसे कर सकती हैं। तो ये सारा के सारा जो उनका संवाद है ये भ्रमर गीत में दिखाया गया है और इसके ज़रिए ही क्या कहते हैं कि जो सूरदास जी हैं, देखिए उन्होंने निर्गुण का खंडन और सगुण का मंडन बेहद चतुराई से करने की कोशिश की है। तो ये सबसे बड़ी बात है कि जो सूरदास थे वो क्या है, सगुण उपासक थे। क्लियर है ना। आगे है देखिए भ्रमर गीत का जो आरंभ ही निर्गुण विरोध से हुआ है। तो निर्गुण के विरोध से ही मानते हैं कि जो उन्होंने भ्रमर गीत का आरंभ किया है कि आयो घोष बड़ो व्यापारी, और अटपटा सा एक प्रश्न करते हैं वो कि निर्गुण कौन देश को वासी, मधुकर हंसी समुझाए सोह बुझती सांच न हांसी। तो ये बात मैंने आपको पहले बता दी कि जो गोपियां हैं वो उद्धव को बताती हुई इस तरीके से कहती हैं कि तुम कौन देश के वासी हो और वो निर्गुण कौन देश को वासी किस देश का है, है ना, हमें उससे कोई लेना देना नहीं है। नेक्स्ट देखिए हिंदी में भ्रमर गीत परंपरा का जो प्रवर्तन है ये सूरदास ने किया। तो ये भी बहुत महत्वपूर्ण चीज़ है कि पहले हमने कहा कि जो इन्होंने सूर सागर लिखा उसमें उन्होंने भ्रमर गीत रखा है और भ्रमर गीत को इन्होंने तीन भ्रमर गीतों की उसमें योजना की है, ठीक है। और हिंदी साहित्य में अगर भ्रमर गीत परंपरा की बात की जाए तो उसके प्रवर्तक भी किसको माना जाता है, सूरदास जी को माना जाता है। सूरदास वात्सल्य रस का सम्राट कहा जाता है सूरदास जी को। नेक्स्ट देखिए कि सूरदास को उद्धव का अवतार माना जाता है। तो ये भी बहुत महत्वपूर्ण चीज़ है कि जो सूरदास हैं उनको किसका अवतार माना जाता है, उद्धव का अवतार माना जाता है। वल्लभाचार्य के शिष्य बनने के बाद सूरदास जी चंद्र सरोवर के समीप पारसोली गांव में रहने लगे थे और वहीं पंद्रह सौ तिरासी ईस्वी में इनका देहावसान हुआ। तो देखिए पंद्रह सौ तिरासी में इनका क्या हो गया, देहावसान हो गया। कहाँ पर हुआ था, चंद्र सरोवर के समीप पारसोली गांव में, है ना। और उनकी मृत्यु पर शोकार्थ होकर गोस्वामी विठलनाथ ने कहा था, पुष्टि मार्ग को जहाज जात है, सो जाको कछु लेना होए सो लेऊ। देखिए इनको पुष्टि मार्ग का जहाज भी कहा जाता है। और ये बात किसने कही थी, ये कही थी गोस्वामी विठलनाथ जी ने। और गोस्वामी विठलनाथ कौन थे, जिन्होंने अष्टछाप की स्थापना की थी। और अष्टछाप की स्थापना कब हुई थी, ये हुई थी पंद्रह सौ पैंसठ ईस्वी में, ठीक है। और जो गोस्वामी विठलनाथ हैं ये वल्लभाचार्य के पुत्र थे, ठीक है। इन्होंने ही क्या अष्टछाप की स्थापना की थी। और इन्होंने कहा था कि जो पुष्टि मार्ग का जहाज जात है, जिसको जो कुछ लेना है भाई वो ले लें। किसकी मृत्यु पर, सूरदास जी की मृत्यु पर। कई बार ये परीक्षा में पूछा जाता है कि अष्टछाप का जहाज जो सूरदास को किसने कहा है, और ये पंक्ति भी दी जाती है कि ये किसकी पंक्ति है, तो आपने इसको नोट कर लेना है, ये याद कर लेना है। सूरदास के जो अंतिम पद थे देखिए, खंजन नैन रूप रस माते, अति चारा चपल अनियारे, पल पिंजरा न समाते। तो ये सूरदास का अंतिम पद माना जाता है। तो ये तो हो गए सूरदास के जीवन से लेकर के बाद कि इनकी प्रसिद्धि का आधार ग्रंथ कौन सा रहा है। इसके अलावा इनके जो अन्य ग्रंथ कौन से हैं, 25 ग्रंथ माने जाते हैं, उनमें से सिर्फ 3 हैं और उनमें भी सूरसागर सबसे श्रेष्ठ कृति मानी जाती है और उसमें जो भ्रमर गीत है उसको प्रमुख माना जाता है। भ्रमर गीत को अलग अलग विद्वानों ने अलग अलग नाम दिए हैं और शुक्ल इसको क्या मानते हैं, ध्वनि काव्य मानते हैं। क्लियर है, सारी चीज़ें हमने डिस्कस कर ली हैं, जो जो चीज़ें महत्वपूर्ण बनती थी परीक्षा के लिए जो उपयोगी थी वो मैंने आपको बता दी हैं। अब सूर के संबंध में जो प्रमुख लेखक हैं उनके कथन क्या हैं, इस पर थोड़ी सी नज़र दौड़ा लेते हैं कि क्या क्या चीज़ें हैं, कौन कौन से ऐसे प्रमुख कथन हैं जो सूरदास के संबंध में पूछे जा सकते हैं परीक्षा में। और UGC NET की परीक्षा में इस तरीके के कथन बहुत ज़्यादा पूछे जाते हैं। अगर हम देखें जो हमारा कॉलेज कैडर की परीक्षा होती है वहाँ पर भी सूर के संबंध में या फिर अन्य जो इस तरीके के पंक्तियां हैं, जो कथन हैं, ये पूछने की संभावना अधिक रहती है। तो इनको समझना बहुत ज़रूरी है, खासकर आचार्य रामचंद्र शुक्ल को समझना बहुत ज़रूरी है। तो देखिए शुक्ल के ही सबसे पहले हमने कथन यहाँ पर रख दिए हैं कि जिस प्रकार रामचरित का गान करने वाले कवियों में गोस्वामी तुलसीदास जी का स्थान सर्वश्रेष्ठ है, उसी प्रकार ब्रह्मचरित सॉरी कृष्णचरित गाने वाले भक्त कवियों में महात्मा सूरदास जी का वास्तव में ये हिंदी काव्य गगन के सूर्य और चंद्र हैं। तो देखिए ये दूसरी वाली जो लाइन यहाँ पर लिखी है, वास्तव में ये हिंदी काव्य गगन के सूर्य और चंद्र हैं। तो गलतीवश कुछ एक स्टूडेंट्स क्या कर देते हैं कि ये मान लेते हैं कि ये किसके लिए कहा है, सूरदास के लिए ही कहा है, लेकिन ऐसा नहीं है। ये इन्होंने किसके लिए कहा है, इन दोनों के लिए कहा है, सूर और गोस्वामी तुलसीदास जी के लिए, कि ये क्या है, सूर्य और चंद्र हैं। ठीक है, तो इसको आपने याद रख लेना है कि जैसा स्थान किसको था, तुलसीदास को राम काव्य में है, और वही स्थान क्या है कृष्ण चरित गाने वालों में किसका है, सूरदास जी का है। ये शुक्ल जी मानते हैं। आगे शुक्ल जी लिखते हैं देखिए कि वात्सल्य और श्रृंगार के क्षेत्र का जितना अधिक उद्घाटन सूर ने बंद आंखों से किया, उतना किसी कवि ने नहीं किया। इन क्षेत्रों का कोना कोना वे झांक आए थे। तो देखिए वात्सल्य की बात यहाँ पर इन्होंने की है कि ये क्या है, कोना कोना झांक आए हैं, किसका, वात्सल्य का। नेक्स्ट से देखिए, सूर की रचना इतनी प्रगल्भ और काव्यांगपूर्ण है कि आगे होने वाले कवियों की उक्तियां सूर की झूठी मालूम पड़ती हैं। तो ये बात भी किसने कही है, आचार्य रामचंद्र शुक्ल जी ने कही है सूरदास जी के संबंध में कि इनकी रचना इतनी काव्यांगपूर्ण है कि उसके बाद जितने भी साहित्यकार हुए हैं, जितने भी रचनाकार हुए हैं, जिन्होंने कृष्ण कवियों, कृष्ण के ऊपर लिखने की कोशिश की, उनकी सब की सब उक्तियां कैसी मालूम पड़ती है, मान लो सूरदास ने उनको पहले ही चख लिया हो, झूठा कर लिया हो। तो ये चीज़ कहते हैं आचार्य रामचंद्र शुक्ल। अब हम देख लेते हैं कि इसके बाद डॉक्टर बच्चन सिंह क्या कहते हैं, वो कहते हैं कि जो सूर के पद हैं ये इतने अनुशासनबद्ध हैं कि वे किसी चली आती हुई गीत काव्य परंपरा का, चाहे वह मौखिक ही रही हो, पूर्ण विकास सा प्रतीत होते हैं। तो ये मानते हैं डॉक्टर बच्चन सिंह। यदि हम बात करें देखिए रामस्वरूप चतुर्वेदी की, ये कहते हैं कि सूर पूरी तरह गृहस्थ मानस के कवि हैं। तो हो सकता है ये पंक्ति यहीं तक पूछी जाए या फिर इससे आगे भी पूछी जा सकती है, तो आपको ये पूरी की पूरी याद कर लेनी है। सूर पूरी तरह से गृहस्थ मानस के कवि हैं। उनकी दृष्टि के केंद्र में नंद, यशोदा, कृष्ण और बलराम हैं। माता पिता की एक जोड़ी वासुदेव और देवकी की है, दूसरी नंद और यशोदा की। तो ये मानते हैं रामस्वरूप चतुर्वेदी। तो ये थे महत्वपूर्ण जो कवि या महत्वपूर्ण जो लेखक आलोचक थे उनके कथन। इसके अलावा कुछ एक कथन अन्य हैं जो सरस्वती पांडे की पुस्तक से मैंने आपके बीच में रख दिए थे। देखिए आचार्य रामचंद्र शुक्ल के कथन ही है वहाँ पर, आप चाहें तो उनको देख सकते हैं अपनी पुस्तक में एक बार। ये कहते हैं कि वात्सल्य और श्रृंगार के क्षेत्र, ये हमने पहले अभी कर भी लिया था। अगला है देखिए कि सूर की जो बड़ी भारी विशेषता है नवीन प्रसंगों की उद्भावना, कि ये नए नए प्रसंग लाते रहते थे और ऐसी प्रतिभा तुलसी में हम नहीं पाते हैं। तो यहाँ पर आचार्य रामचंद्र शुक्ल जी सूर को तुलसी की अपेक्षा थोड़ा ज़्यादा आगे रखते हैं, किस मामले में, नवीन प्रसंगों की उद्भावना में। ठीक है, तो यहाँ पर ये चीज़ महत्वपूर्ण है, इसको पूछे जाने की संभावना बन सकती है। नेक्स्ट है देखिए शुक्ल का ही अगला कथन है। ये कहते हैं कि आचार्यों की छाप लगी हुई आठ वीणाएं कृष्ण की प्रेमलीला कीर्तन करने उठी, जिनमें सबसे ऊंची सुरीली और मधुर झंकार अंधे कवि सूरदास की वीणा की थी। तो ये बात भी कौन मानते हैं, ये आचार्य रामचंद्र शुक्ल मानते हैं। किसके बारे में, तुलसीदास सूरदास के बारे में, कि आचार्यों की छाप जब लगी हुई आठ वीणाएं कृष्ण की प्रेमलीला कीर्तन करने उठी तो सबसे सुरीली और मधुर झंकार किसने सुनाई थी, सूरदास जी ने सुनाई थी। क्लियर है। आखिर में देखिए आचार्य हजारी प्रसाद द्विवेदी ने लिखा है कि सूरदास जब अपने विषय का वर्णन शुरू करते हैं तो मानो अलंकार शास्त्र हाथ जोड़कर उनके पीछे दौड़ा करता है, उपमाओं की बाढ़ आ जाती है, रूपकों की वर्षा होने लगती है, संगीत के प्रवाह में कवि स्वयं बह जाता है। तो ये बात कौन मानते हैं, ये आचार्य हजारी प्रसाद द्विवेदी जी मानते हैं। तो ये महत्वपूर्ण विद्वानों के अलग अलग कथन थे जो मैंने आपके बीच में रख दिए हैं। इसके अलावा जहाँ कहीं भी आपको जो अन्य चीज़ें, महत्वपूर्ण चीज़ें मिलती हैं तो आप उनको भी एक बार ज़रूर देख लें, क्योंकि सूरदास बहुत ही महत्वपूर्ण हैं परीक्षा से के लिए और बहुत उपयोगी हैं ये, इनसे प्रश्न बनने की संभावना रहती है। जो जो महत्वपूर्ण चीज़ें थी वो मैंने आपके बीच में रख दी हैं। अगर आपको लगता है कि इसके अलावा भी कुछ अन्य चीज़ें हैं तो आप वो भी मुझे कमेंट सेक्शन में जाकर बता सकते हैं। वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ इसे लाइक कीजिए, अपने दोस्तों के बीच में शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। तो फिलहाल आज के लिए इतना ही दोस्तों। अगले लेक्चर में हम अष्टछाप के कवियों के बारे में विस्तार से जानेंगे। आज के लिए इतना ही, शुक्रिया, जय हिंद।